नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का चैनल में स्वागत है। आज की इस vedio में हम घर में पड़े हुए सामानों से कार्नर सोफा बनाने वाले हैं, L type sofa बनाने वाले हैं। स्टोर रूम में ये बक्से पड़े हुए थे तो मैंने सोचा क्यों ना इनका कुछ यूज़ किया जाए, तो इसका आज हम कार्नर सोफा बनाने वाले हैं। देखिए ये बॉक्स हैं और बॉक्स को हमने कॉर्नर में से लगा दिया है। तो कुछ बॉक्स छोटे हैं, कुछ बॉक्स बड़े हैं, कुछ बॉक्स का हाइट ज़्यादा है, कुछ का कम है। तो उनका जो घर में कंबल वगैरह पड़े हैं उसको इस पर बिछा के हाइट को बराबर कर लेते हैं, लेवल एकदम लेवल में कर लेते हैं। देखिए इस प्रकार आपका कंबल हो कुछ भी हो, पुराने कंबल घर में पड़े रहते हैं तो उसको फेंकिए नहीं, उसको इस प्रकार बक्से के ऊपर बिछा देते हैं जिससे कि लेवल एकदम बराबर हो जाए। जो बॉक्स हैं, कुछ बॉक्स की हाइट कम है तो जिसकी वजह से ऊपर नीचे हो रहा है, तो इस प्रकार कंबल वगैरह डाल के उसको बराबर कर लेते हैं। इस प्रकार हम इसको बिछा लेते हैं। और देखिए ये फॉर्म है, सोफे का फॉर्म हमने चेंज किया था, सोफे का फॉर्म बैठ गया था, उसको चेंज किया था। अगर आपको नहीं पता है किस प्रकार चेंज कर सकते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन दोनों में दे दूंगा, आप वहां पे जाके देख सकते हैं कि किस प्रकार से फॉर्म को चेंज करते हैं। तो देखिए ये फॉर्म हमारा पुराना सोफे का बचा हुआ था, तो उस फॉर्म को हम यहाँ पे यूज़ लेने वाले हैं। इस प्रकार देखिए इस फॉर्म को यहाँ पे ऐसे रख देंगे। उसके बाद देखिए जो सिंगल सिंगल वाला है उसको भी लाते हैं और उसको भी ऐसे साइड में रख देते हैं। देखिए ये बिल्कुल एल टाइप का कहिए या इसको कार्नर सोफा कहिए, क्योंकि ये बिल्कुल कॉर्नर पे ही है। तो इस प्रकार आप इसको बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। और देखिए इस पर एक मैं चद्दर डाल देता हूँ दोनों पे। इस प्रकार देखिए चद्दर डालने के बाद अब इसके ऊपर हम सोफ़ा कवर डालने वाले हैं। और दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर लीजिए, जिससे कि इस प्रकार की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। तो दोस्तों देखिए हमने इस पर सोफ़ा कवर बिछा दिया है और साइड वाला बाकी है, तो साइड वाले पे भी सोफ़ा कवर बिछा देते हैं। और देखिए दोस्तों देखने में ये कितना अच्छा लगेगा। और इस तरह का कार्नर सोफा आप भी बना सकते हैं बहुत ही कम बजट में। इसमें आपका ये सोफ़ा कवर मैंने लाया था तो यही खर्चा है, बाकी सब कुछ बॉक्स घर में पड़े ही रहते हैं और कंबल वगैरह पड़े ही रहते हैं, तो वो सब आप इसमें रख के उसको बराबर कर सकते हैं। और अगर आपके पास मान लीजिए गद्दा नहीं है, ये सोफे का फॉर्म है ये नहीं है, तो कंबल वगैरह से ही चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, उससे ही बन जाएगा। और इस प्रकार देखिए सोफ़ा कवर यहाँ पे बिछा देते हैं।
तो इस प्रकार दोस्तों सोफ़ा कवर बिछाने के बाद हम लोग यहाँ पे कुशन रखने वाले हैं। जिस प्रकार सोफ़े पे हम लोग कुशन रखते हैं वही कुशन हम लोग यहाँ पे रखने वाले हैं, जिससे कि ये देखने में और भी सुंदर लगेगा। कोई भी बंदा आके ये नहीं कह सकता है कि ये बक्से के ऊपर सोफ़ा बनाया हुआ है। बिल्कुल उसको पता नहीं चलेगा कि ये घर पे बनाया हुआ सोफ़ा है। ये उसको यही लगेगा कि बहुत अच्छा सोफ़ा है और ये मार्केट से ही लाया हुआ होगा। तो इस प्रकार हम यहाँ पे कुशन लगा देते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों देखिए हमारा कार्नर सोफा बन के बिल्कुल तैयार हो गया है, L type sofa बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। आप इस पर आराम से बैठ सकते हैं, लेट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इस पर आराम से बैठ सकते हैं, आपके घर में मेहमान आते हैं उनको बैठा सकते हैं, आप आराम से इसमें लेट भी सकते हैं। तो इस प्रकार आप भी इसको ट्राई करिएगा, बहुत ही आसानी से आप इसको बना सकते हैं और बहुत ही कम खर्चे में आप इसको बना सकते हैं। देखिए इस पर आराम से बैठिए, कोई दिक्कत नहीं है। और ये हमारा सोफ़ा बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। आप इस पर आराम से बैठ सकते हैं, लेट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।